सब कुछ जीता जा सकता है संसकार से, जीता हुआ भी हारा जा सकता है एहंकार से आप सब कुछ जीत सकते हैं, रामड ने संसकार बलके प्रवाव से क्या-क्या नहीं जीता पर रामड क्या-क्या नहीं हारा ये भी पढ़ना कभी बंस भी हारा, घर भी हारा, राजपाट भी हारा परना रामड जैसा ग्यानी, हम रामड की तारीप नहीं कर रहे हो ये भी मत करना कि तुम कल से राम की पूजा बंद करके रामड की शुरू करो बता रहे हैं, रामड जैसा ग्यानी, ध्यानी, रामड का कुल उत्तमकुल पुलस्त करनाती शिव विरंच पूजव बली भाती राबर जैसा बंस उत्तमकुल का पुलस्त रिशी का नाती है विश्वश्रवा का पुत्र है मा का नाम केक स्री और स्वयम भी साधहरन नहीं परम शिव भक्त शिव भक्त इतना कि लोग तो बिल्ल पत्तर चड़ाते हैं, पुस्प चड़ाते हैं, पत्तर चड़ाते हैं, इसने सोचा बिल्ल पत्तर चड़ाने से क्या रता, अपना सिरही चड़ा दिया, काटका, शिवभक्त भी इतना, शिवभक्त इतना कि आप लोग शिवतांडव पढ़ते हैं, वो रा व्राट भी। ये रामण द्वारा बिरीचित थे रामण ने इसकी रचना कि इतना बल इतना चलत दसानन, डोलत अबनी सruff आँब दर चलता है तो प्रत्वी डोलती रामड पड़ियेगा चलत दसानन, डोलत अबनी बल इतना और बड़ा भी इतना कभी कभी रामड पर भाहत खुसी होती है कभी कभी हम कहें सावाज मेरे बाद बहादुर साबास जिसको मानने के लिए स्वयम ब्रह्मों को आना पड़े वो साधारन थोड़ी हो सकता है इतना बलबान ज्यान बान बुद्धी भी हम लोगों के पास तो एक सेर हैं उसके पास दस 10 हेट्स इसलिए उसका नाम पड़ा धसानन क्या नाम पड़ा दसानन क्योंकि दसानन है एक बार एक संत से एक सजन पूछ रहे थे महराजी रामर के अगर दस सिर थे तो वो सोता कैसे होगा हमने संतने का मतलब बुले जब वो लेटता होगा उसे करबट बदलना होगा तो वो इस्प्रिंग थोड़ी है हमने संतने भी बड़ा प्यारा जबाब दिया बुले जिसके ज़ादा सिर होते न ज़ादा खोपड़ी होती है वो न सोता है न सोने देता है तरक अच्छा थे कि जिसके दस सिर हो वो सोता कैसे होगा भाई उसे करवड बदलना होगा तो वह पहले खड़ा होता होगा विश्तर पर फिर उल्टा होता होगा क्योंकि चार एक तरफ पांच एक तरफ अब उगर नहीं तो तूट जाएंगे अगर बुद्ध तो संत ने भी बड़ा प्यारा जवाब दिया जसके ज़्यादा सीर होते हैं वो न सोता है न सोने देता है तो रामर कितना बलवान कितना बुद्धिमान पर उसके जिंदिगी में कुछ भी नहीं माइनस था एक चीज माइनस थी रामर की क्या बोलो ना अहम इगो अहमकार उसको ले डूबा जो लंका का राजाज उसकी सोने की नगरी इतना बड़ा बलवान इतना बड़ा बुद्धिमान जब वो नहीं बच पाया तो विचार करो हम आप तो उसके सामने कुछ भी नहीं लगते उसकी जारूं में अपनी संपत्ती बिक जाएगी अब जब सोने की लंका होगी तो सोने की तो जारू होगी ना सोने की जारू होगी तो लंका की जारू छोटी मोटी तो होगी नहीं थोड़ा बड़ी होगी बड़ी होगी तो अपनी संपत्ती तो एक जारू में ही चली जाएगी जब उतना बड़ा रमड नहीं बचपाया एक माइनस पॉइंट से तो हम आप कैसे बचपाएंगे अपनी जिन्दगी में हमको दूर रखिये हम में जी जी ए हम में जिन्दगी जी ए हम सच कहते हैं आपकी जिन्दगी में कोई दाग नहीं लग सकता है आप कभी घाटा नहीं खाएंगे लोगों का नजारा दो तरह से बदल जाता है एक दूर से एक गुरूर से दूर से देखने में भी कुछ अलग नगज़ आता है और गुरूर से देखने में भी कुछ अलग नगज़ आता है दुनिया को बहुत अच्छे से देखना है न, तो ना दूर से देखो, ना गुरूर से देखो, दुनिया की हकीकत आपको पता लग जाएगी, कि दुनिया क्या है, अहम बहुत घातक हैं, और मुझे तो एक सायर की बात याद आ रही, कहो तो सुनाओ, एक सायर कहता था जुकते वही हैं, जिसमें जान होती है, जुकते वही हैं, जिसमें जान होती है, अकड तो एक मुर्दे की पहचान होती है, आप अपनी जिंदगी में जुकना सीख लो आप अपनी जिंदगी में जुको और अगर अहिंकार है भी तब भी बुरा नहीं है लेकर छोटा अहिंकार बहुत घातक है अहिंकार होना भी चाहिए तो इतना बड़ा अहिंकार होना चाहिए पूरी दुनिया, तुम में समाहत हो जाएं छोटे मोटे सब अहिंकार समाहत हो जाएं इतना बड़ा अहिंकार भी ठीक है कमसे कम Ego लाना ही है तो रामर जैसा लाना है ताकि राम जी तो आएंगे मारन के लिए irrelevant अग्लशोड़ति तो पैसा भी गया नाम भी गया और मेहनत भी गई कमाई भी धमाई भी गई और जब पैसा गया तो लोगाई भी गई फिर बॉक का करेगी भईया हो गई फिर सब स्वाहा बो सीता राम अब का करो हो भईया इसलिए जिन्दिगी में हमको त्याग कर जितना मिले न इस्वर को धन्यवाद दो थोड़ा माता पिता की सरण में जाओ थोड़ा बीच बीच में गुरू की सरण में जाओ थोड़ा भगवान की सरण में जाओ और मेंटिनेंस करते हुए अपनी जिन्दिगी को जीना प्रारंब करो कोई दीन हीन देखे न अपनी पॉकट में दस पाउंड है एक से उसकी सहायता जरूरत मन देखे सहे तक कर दो कुछ नहीं बिगड़ना आदे से ज़्यादा जर्म हमने फिर कहा फिर कहते हैं समस्याओं का हम लोग इगों में देते हैं रामाइड में दो पात्र ऐसे हैं रामड का अभमान और अंगत का स्वाभिमान रामाइड में अंगत का स्वाब इमान बोल ला था कि अगर तुम में दम हो तो मेरा पैर उठा ये रामड के सामने अंगत अभमान में नहीं बोले स्वाब इमान में बोले रामड जब भी बोला अभमान में बोला अभमान में बोलने वाले का विनास होता है स्वाब हिमान में बोलने वाले का नाम रोसन होता है अंगत का नाम आज भी चल रहा है रामड का भी चल रहा है पर बेज्जिती वाला नाम भी दो प्रकार का होता है एक बदनाम एक नाम आपको चैन करना है कि बदनाम बाला नाम चाहिए कि सच्छा नाम चाहिए अगर बदनाम होना है तो कुछ भी ठाठा शुरू करती है लेकिन राबर हमेशा अहम में बोलता है अंगत जी हमेशा हम में बोलते है